हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ राजीव फ्रॉम RajTech. आज हम देखेंगे कैसे डेट टाइम चेंज करना है Windows 11 सिस्टम पे। तो देखिए मैंने लॉगिन हूँ Windows 11 सिस्टम पे। लॉगिन करने के बाद इधर देखिए डेट टाइम जिधर शो होता है राइट राइट साइड में, इसमें डेट टाइम के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। तो राइट क्लिक करने के बाद देखिए इधर दो ऑप्शन आया, एडजस्ट डेट एंड टाइम। तो आपको एडजस्ट डेट एंड टाइम के ऊपर क्लिक कर देना। तो एडजस्ट डेट एंड टाइम के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, set date and time manually. तो देखिए इसमें चेंज वाला ऑप्शन में आप क्लिक करने के बाद चेंज हो रहा है। लेकिन अगर आपका सेट टाइम ऑटोमेटिकली ये बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल रहता है, ये अगर इनेबल रहेगा तो आपको डेट टाइम चेंज नहीं होगा। तो मैंने इसको ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, ऑन कर दिया, मैंने इसको क्लोज कर दिया। अभी मैं दोबारा इसमें जा रहा हूँ, आपको डेट टाइम चेंज करने के बाद ऐसा दिक्कत आएगा। तो देखिए मैंने इसको ऑन कर दिया, set date and time automatically, ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है। आपको देखिए सेट टाइम डेट Manually ये डीएक्टिव हो गया, मतलब इसमें काम कर नहीं कर रहा है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अगर आपको इस ए वाला ऑप्शन इनेबल नहीं है तो सिंपली इसको पहले बंद कर दीजिए ऑटोमेटिकली। उसके बाद आप चेंज में क्लिक कीजिए, जो भी आपको डेट टाइम रॉन्ग है वो अपडेट करना है वो कर दीजिए। ये 24 आवर्स का क्लॉक है, ठीक है। आप जो भी आपका टाइम डेट है वो आप सेट कर दीजिए, इसमें सेट कर दीजिए, उसके बाद चेंज कर लीजिए। तो देखिए मैंने डेट को सिंपली 20 कर देता हूँ। करने के बाद चेंज में क्लिक करूँगा और इधर देखिए इफेक्ट पड़ेगा, चेंज देखिए 20 हो गया, two zero zero four twenty twenty two. ये तो मैं फिर से मैं इसको ठीक कर देता हूँ। ट्वेंटी एट है आज, ट्वेंटी एट कर दिया, देखिए फिर से चेंज चेंज हो गया। सो फ्रेंड्स आज हमने देखा कैसे डेट टाइम चेंज करना है Windows 11 सिस्टम पे। तो अगर आपको कुछ दिक्कत आ रहा है कमेंट कीजिए, और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thanks.